पंद्रह दिन लगा लो, बाल इतने लंबे और घने होने शुरू हो जाएंगे कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक गिलास पानी को बाउल कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एलोवेरा की पत्ती को पीसेस में कट कर कर डालना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर दूसरी चीज़ ऐड करनी है, वो है हिबिस्कस लीफ यानी कि गुड़हल की पत्तियाँ, जो कि आपको ये दोनों चीज़ें आसानी से आपके घर में मार्केट में अवेलेबल होती हैं, तो आपको ये आसानी से मिल जाएंगी। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर गैस को लो फ्लेम पर ऑन कर देना है और ऑन करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर इसे लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देना है। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा हेयर टोनर है जिसे यूज़ करने से आप कुछ ही दिनों में अपने बालों को लंबा और घना कर पाएंगी। इसमें हम कोई भी केमिकल ऐड नहीं कर रहे हैं, इसमें हमने दोनों प्राकृतिक चीज़ें ली हैं। जैसा कि आप जानते हैं एलोवेरा हमारे बालों को लंबा करने में और हिबिस्कस लीफ हमारे बालों को झड़ने से रोकने में और घना करने में मदद करती हैं। तो फ्रेंड, जैसे जैसे ये उबलता जाएगा वैसे वैसे पानी थोड़ा कम होता जाएगा और यहाँ पर हमारे पानी का कलर भी धीरे धीरे चेंज होना शुरू हो जाएगा। और फ्रेंड, आप यहाँ पर देखेंगे कि जो आपका एलोवेरा जेल है, एलोवेरा की जो लीफ कटी हुई हैं उनका कलर बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, यानी कि वो बिल्कुल सफ़ेद होनी शुरू हो जाएंगी। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर इसे उबलने के बाद गैस को ऑफ़ कर देना है और गैस ऑफ़ करने के बाद आपको इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको इसे ठंडा होने के बाद किसी भी एक कटोरी में आपको इसे इस तरीके से छान लेना है। और फ्रेंड आपको यहाँ पर इसे छानने के बाद कोई भी एक खाली स्प्रे बॉटल में आपको इसे भर लेना है। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप इसे कॉटन की हेल्प से भी अपने बालों पर लगाइए और अपने सर की पंद्रह से बीस मिनट तक मसाज कीजिए और एक घंटे बाद अपने हेयर को वॉश कर लीजिए। इससे करने से फ्रेंड आपके बाल बहुत ही तेज़ी से लंबे और घने होने शुरू हो जाएंगे। आपको इसे वीक में दो बार यूज़ करना है। अगर आपने ज़्यादा बना लिया है तो आप इसे दो से तीन दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से दबा लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।